जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, bihar daroga के लिए आप सभी लोग का तैयारी अच्छे से चल रहा होगा और चलना भी चाहिए, क्योंकि डेली आप सभी लोग को हम एक एक नया नया प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। और आज हम देखने वाले हैं जो ये आपका रात में हम स्टार्ट करेंगे इसको, यानी कोशिश करेंगे कि आपका रात में ही आपका ये वीडियो अपलोड हो, ठीक है। तो देखिए, ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी जो कि हमारे प्यारे गुरुजी रोशन आनंद सर के द्वारा ये आपका प्रैक्टिस सेट जो है डेली माध्यम से आपका प्रोवाइड किया जाता है। आप यहाँ पे देख पा रहे डेली टेस्ट। और इसमें क्या है दोस्तों, मैं आप सब सबसे पहले आप सब लोग को हम यहाँ पे बताते हैं, इसमें आपका हिस्ट्री रहेगा, पॉलिटी रहेगा और जियोग्राफी, यानी तीनों सब्जेक्ट से मिला करके 50 क्वेश्चन होने वाला है। क्वेश्चन का लेवल बहुत ही अच्छा तरीके से होगा, ऐसा ही एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और ये बीपीएससी के लिए, दारोगा के लिए, दोनों के लिए ये आपका बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो कोशिश कीजिए कम से कम पूरा वीडियो देख लें और याद भी कर लें, बहुत सारा क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। सही देखिए हमारा यहाँ पे शुद्धि आंदोलन हो जाएगा, हिंदू महासभा का गठन, उसके बाद आरएसएस का गठन यहाँ पे हो जाएगा। आंसर हमारा एक और दो तीन हो जाएगा, नोट कीजिएगा। निम्न में से कौन अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है? इनमें से कौन अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है? आराम से मैं आपको तीन से चार सेकंड का टाइम दूंगा। उत्तर हो जाएगा पूर्वी ग्रीनलैंड की धारा हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसमें सही कथन कौन सा है? देखिए इसमें केवल दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी केवल दो सही है। बोला कि संविधान समाज के मूलभूत स्वरूप का निर्धारण जो है करता है, सही है। एक एक बार पढ़ते हैं, जिन देशों के पास अपना संविधान होता है वे सभी लोकतांत्रिक देश होते हैं, जो कि ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सत्य कथन कौन सा है बताना है आपको। देखिए इसमें भी अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ का दोस्तों, देखिए स्वतंत्र भारत में बीकानेर और बिलबारी क्रमशः जो है सबसे बड़ी और सबसे छोटी रियासत थी, जो कि ये गलत हो जाएगा। दूसरा हमारा है कि बीकानेर भारत संघ में शामिल होने वाले जो है पहली रियासत थी, ये हमारा सही हो जाएगा। यानी उत्तर हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी केवल टू जो है सही हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश के किस दर्रा होकर तवांग से तिब्बत जाने का मार्ग है? तवांग से तिब्बत जाने का मार्ग है। उत्तर हो जाएगा बोमडिला दर्रा, याद रखेंगे बोमडिला दर्रा, ऑप्शन नंबर ए।
निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची के विषय हैं? देखिए इनमें से आपका राज्य सूची का कौन सा विषय है दोस्तों? देखिए इसमें हमारा यहाँ पे तीन और चार हो जाएगा, यानी आपका यहाँ पे मात्स्यिकी हो जाएगा, एक सेकेंड, चौथा मात्स्यिकी हो जाएगा, तो तीसरा जो हमारा यहाँ पे खनिज विकास हो जाएगा, यानी यही सब हमारा यहाँ पे राज्य सूची के विषय में आता है। माउंटबेटन प्लान को डिकी बर्ड प्लान क्यों कहा जाता है? डिकी बर्ड प्लान जो है क्यों कहते हैं इसको हम माउंटबेटन प्लान को? देखिए यह जो है लॉर्ड माउंटबेटन के बचपन का नाम है, इसीलिए इनको हम एक डिकी बर्ड प्लान भी कहते हैं, क्योंकि इनका बचपन का नाम है, तो आप इन्हीं के नाम से भी जान सकते हैं। आगे है कि एपिको आंदोलन के प्रणेता कौन है? एपीके आंदोलन के प्रणेता कौन है? उत्तर हो जाएगा option number D Pandurang Hegde. Pandurang Hegde option number D सही हो जाएगा। देखिए बोला कि एपिको जो आंदोलन है इसके प्रणेता कौन है दोस्तों? देखिए इसका उत्तर हमारा हो जाएगा पांडुरंग हेगड़े, आंसर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है कि निम्नलिखित में से किस विधान मंडल ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया है? देखिए इसका ऑप्शन हमारा ऊपर दिया हुआ है, आराम से इसको हम देखते हैं और इसका आंसर बताइए आप सभी लोग क्या होगा। इसका उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भारतीय संसद, याद रखेंगे भारतीय संसद। नयनार संतों के भजनों को किस नाम से जाना जाता है? देखिए जो हमारे नयनार संत के भजन हैं, यानी भजन जो उनका होता था उसको हम किस नाम से जानते थे? उत्तर हमारा हो जाएगा तिरु, यानी तिरुमुराई हो जाएगा, आंसर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। आगे है कि आ, बोला कि मौर्योत्तर काल में निम्नलिखित में से किसके, यानी किससे क्या है कि कारुकर, कारुकर नामक कर जो है लिया जाता था उस टाइम मौर्योत्तर काल में, कारुकर नामक कर जो है। देखिए इसका उत्तर जो है दोस्तों हमारा हो जाएगा कारीगर, कारीगर से ये आपका कारुकर नामक कर जो है मौर्योत्तर काल में उस टाइम लिया जाता था, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। निम्नलिखित देशों में से किसकी समुद्र तट रेखा जो है सर्वाधिक लंबी है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी कनाडा की, याद रखें कनाडा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही कथन कौन सा है इसमें आपको बताना है, यह आपका ऑप्शन रहा, देख लीजिए आराम से। देखिए तेरह का इसका उत्तर दे है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी सर्वोच्च न्यायालय द्वारा आधारभूत ढांचे का सिद्धांत केशवानंद भारती मामले 1973 में प्रतिपादित जो है किया गया था। आंसर हमारा यहाँ पे वन पॉइंट हो जाएगा। उद्देशिका भारत के संविधान का भाग नहीं है, जो कि ये गलत है, काहे नहीं है, मतलब मेरे कहने का मतलब है कि उद्देशिका जो है भारत का संविधान का मूलभूत एक तरीके से भाग है। संसद द्वारा मौलिक अधिकारों में संशोधन जो है नहीं किया सकता है, जो कि ये गलत है, संशोधन जो है होता है। आगे क्या है, गुप्तकालीन प्रशासनिक अधिकारियों के विषय में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्तकालीन प्रशासनिक अधिकारियों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है, यानी कौन इसमें हमारा गलत है। देखिए जो हमारे यहाँ पे सौल्किक दिया गया है धर्म संबंधित मामलों का प्रावधान, यही हमारा गलत है। बाकी टिकिन जो है सड़कों की देखरेख करने वाला होता है, सही है। और ध्रुवाधिकरण जो है हमारा राजस्व विभाग का अधिकारी होता है, सही है। और दंड पासिका जो है पुलिस विभाग का प्रधान अधिकारी होता है, सही है। निम्नलिखित भारतीय नदियों में से कौन डेल्टा का निर्माण जो है करती है? डेल्टा का निर्माण जो है किया जाता है दोस्तों, इसमें देखिए हमारा महानदी हो जाएगा और गोदावरी हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा, ये नर्मदा जो है डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। नेक्स्ट है कि एक व्यक्ति जो पूरी आयु तथा क्षमता का हो, पाँच वर्ष से भारत के एक समुद्र पारीय नागरिक के रूप में पंजीकृत हो या और भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने से पहले एक वर्ष से भारत में रहा हो, भारतीय नागरिकता प्राप्त करेगा। किसके द्वारा ये आपका भारतीय नागरिकता जो है प्राप्त करेगा? तो ये पंजीकरण से ये आपका नागरिकता जो है प्राप्त करेगा। आंसर हमारा ए हो जाएगा। निम्नलिखित विदेशी यात्रियों को उनके भारत आगमन के आधार पर सही कालक्रम में व्यवस्थित करके बताना है। तो सत्तर का उत्तर हमारा क्या होगा, सॉरी सेवनटीन का उत्तर हमारा क्या होगा देखते हैं। देखिए इसका उत्तर जो है हमारा यहाँ पर टॉलेमी चार दो एक होगा, यानी चार दो एक तीन हो जाएगा, टॉलेमी हो जाएगा। फिर हमारे यहाँ पे फाहियान हो जाएगा, हुएनसांग हो जाएगा, फिर हमारा लास्ट में इत्सिंग जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, इत्सिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि पूर्वी घाट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आंसर हो जाएगा केवल दो, यानी गोदावरी, महानदी और कृष्णा जैसी नदियाँ जो है पूर्वी घाट से होकर ही बहती हैं। आंसर हमारा यहाँ पे अठारह का बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 के अधीन केंद्रीय सतर्कता आयोग अध्यक्ष को मिला करके अधिकतम कितने व्यक्तियों से गठित जो है होता है? उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है तीन जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी का सूची वन और सूची टू को मिलान करके बताना है। देखिए जो हमारा कैलाशनाथ मंदिर है ये आपका हो जाएगा कांचीपुरम। होयसलेश्वर जो हमारा मंदिर है ये आपका हेलेब्रिड हो जाएगा, यानी हेलेबिड। बृहदेश्वर मंदिर आपका हो जाएगा तंजौर और गोमतेश्वर मूर्ति जो है ये आपका हो जाएगा श्रवण बेलगोला जो है इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण जो है प्राप्त था? उत्तर हमारा हो जाएगा जैन धर्म। देखिए जैन धर्म में 24 तीर्थंकर थे, आप कमेंट करके बताएंगे। पहले और चौबीस और तेईसवें, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। ये कौन कौन है नाम लिख के बताइएगा सीक्वेंस से। अगर आपको पूरा नाम याद है चौबीस तो वो भी आप लिख सकते हैं, मैं उसको पिन कर दूंगा, बहुत लोग उसको देख के याद भी कर लेंगे। निम्नलिखित मध्ययुगीन शासकों में से कौन एक उच्च शिक्षित था? कौन इसमें एक उच्च शिक्षित था दोस्तों? देखिए इसका उत्तर हमारा हो जाएगा बलबन जो था बहुत एक अच्छा खासा शिक्षित था। आंसर हमारा यहाँ पे बाईस का जो है ए सही हो जाएगा। किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज जो है सिजदा समाप्त जो है कर दिया था? सिजदा जो है समाप्त कर दिया गया था बलबन द्वारा। तो देखिए उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी शाहजहां, यानी बलबन के द्वारा सिजदा जो है शुरुआत किया गया था, समाप्त किया गया था शाहजहां के द्वारा। कंफ्यूज नहीं होना है, ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस महिला क्रांतिकारी ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि यानी डिग्री ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर यानी कुलाधिपति पर गोली चलाई थी? आंसर हो जाएगा बीना दास। नोट कीजिएगा बीना दास, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? इसमें हमारा सही कौन सा है? देखिए पावर्टी एंड अन ब्रिटिश रूल की अगर हम बात करते हैं दादा भाई नौरोजी हो जाएगा। अनहैप्पी हमारा जो है दोस्तों बताइए क्या होगा, सिंपल सा है। वैसे अगर हम इसमें सही की बात करते हैं तो रफ़ीक जकारिया जो है the man who divided India जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा है ट्वेंटी यानी ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत जो एक लक्ष्य था कि वर्ष 2045 तक जनसंख्या में स्थिरता प्राप्त कर ली जाएगी, अब वह जो लक्षित वर्ष है कब तक रखा गया है? यानी अब उसको हटा करके 2045 को हटा करके अब उसको कर दिया गया है 2070 तक एक तरीके से अब स्थिर जनसंख्या हो जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा यहाँ पे नंबर बढ़ रहा है। भारत के किस राज्य में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है? इसका उत्तर हमारा हो जाएगा 27 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। याद रखेंगे उत्तर प्रदेश यूपी। इसमें देखिए कोयला उत्पादक क्षेत्र दिया गया है और आपका यहाँ पे कोयला खदान दिया गया है। मिला लेते हैं इसको। देखिए जो हमारा दिया गया है दामोदर घाटी जो है दोस्तों बराकर, सोन घाटी उमरिया हो जाएगा उम, उमरिया, गोदावरी घाटी जो है ये आपका हो जाएगा सिंगरेनी और महानदी घाटी जो है यह हमारा तालचेर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक फसली कृषि जो है विशेषता है किसका? एक फसली किसकी विशेषता है? उत्तर हो जाएगा व्यापारिक अन्य कृषि का। व्यापारिक अन्य कृषि ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। फॉन एक स्थानीय पवन है, वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको अच्छे से स्टार बना के याद कर लीजिएगा। फॉन जो है दोस्तों स्विट्जरलैंड की एक स्थानीय पवन है। आंसर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। मनरेगा कार्यक्रम निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को लागू करने हेतु जो है लाया गया है?
उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद तिरालीस। नोट कीजिएगा, अनुच्छेद तिरालीस जो है इसका उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य नीति निर्देशक तत्व जो है नहीं है? निर्देशक तत्व नहीं है। उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा। बाकी मद्य निषेध सही है, गौ संरक्षक सही है, पर्यावरण संरक्षक जो है सही है। देखिए जो हमारा राज्य की नीति निर्देशक तत्व है दोस्तों, हमारा छत्तीस से इक्यावन तक यह हमारा अनुच्छेद में आता है। आगे के भारत में संसद द्वारा बंधुता मजदूरी को प्रतिबंधित करने वाला अधिनियम पारित किया गया था, वर्ष पूछ रहा है ये कब पारित किया गया था? तो ये पारित किया गया था, आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी 1976 में, वर्ष 1976 ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित घटनाओं को बढ़ते हुए कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए, व्यवस्थित करके बताना है। तो इसका देखिए चौंतीस है ना, तो चौंतीस का उत्तर हमारा क्या हो जाएगा देख लेते हैं। इसका उत्तर हमारा दो एक तीन चार हो जाएगा। देखिए इसमें हमारा दो एक तीन चार हो जाएगा। देखिए शिवाजी के द्वारा दूसरी बार सूरत को लूटा जाना सही है, यानी पहले ये आपका आएगा, फिर साले सालेहे सालहेर का युद्ध हो जाएगा, फिर शिवाजी का सिंह सिंहासन आरोपण हो जाएगा, फिर शिवाजी के द्वारा कर्नाटक का अभियान हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आगे है थर्टी फाइव नंबर, जिस समय औरंगजेब के द्वारा बीजापुर को मुगल साम्राज्य में मिलाया गया उस समय बीजापुर का शासक कौन था? देखिए उस टाइम बीजापुर का शासक कौन था दोस्तों? तो सिकंदर आदिल शाह था। नोट कीजिएगा, Sikandar Adil Shah, option number C. निम्नलिखित में से किस विद्वान ने शिवाजी के चौथ और सरदेशमुखी की तुलना जो है वेलेजली के सहायक संधि प्रणाली से किया था? आंसर हमारा हो जाएगा थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एम जी रानाडे जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। निम्नलिखित बंदरगाहों को संबंधित राज्यों के साथ जो है सम्मिलित करके बताना है। इसमें बंदरगाह दिया गया है, एक तरफ आपका यहाँ पे राज्य दिया गया है, तो इसको हम अच्छे से देख लेते हैं। देखिए जवाहरलाल नेहरू की बात करते हैं तो यह हमारा महाराष्ट्र हो जाएगा, एन्नोर आपका हो जाएगा तमिलनाडु, और मार्मा गाँव जो है ये आपका हो जाएगा गोवा, और पारादीप जो है ये आपका हो जाएगा उड़ीसा। आंसर हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसमें भी देखिए मिलान करके बताना है थर्टी एट नंबर, इसको भी हम अच्छे से देख लेते हैं। जैसे पश्चिम मध्य की बात करते हैं तो जबलपुर हो जाएगा, दक्षिण पूर्व मध्य आपका हो जाएगा बिलासपुर, पूर्व मध्य जो है ये आपका हो जाएगा हाजीपुर, उत्तर पूर्व जो है यानी पूर्वोत्तर की बात करेंगे तो ये हमारा गोरखपुर जो है हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बोला कि लोकसभा की लोकसभा की शक्तियों में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? तो इनमें से आपका क्या शामिल है? तो देखिए इसको पढ़ते हैं, पूरा शामिल है इसमें, यानी यह संघ सूची और समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाने में भूमिका जो है निभाती है, सही है। यह एक धन विधेयक और सामान्य विधेयकों को प्रस्तुत व पारित करती है। यह आपातकाल की घोषणा को स्वीकृति देती है। यह समिति व आयोगों का गठन करती है और उनके प्रतिवेदनों पर जो है विचार करती है। तो चारों पॉइंट को आप अच्छे से नोट कीजिएगा।
राज्यसभा की शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए 40 का जो सही उत्तर हमारा हो जाएगा उपयुक्त सभी हो जाएगा। पढ़ते हैं इसको, पॉइंट वन उस पर छूट गया है, हाँ ये रहा। बोला कि सामान्य विधेयकों पर विचार कर उन्हें पारित करती है और धन विधेयकों में संशोधन जो है प्रस्तावित करती है। तो पहला पॉइंट हमारा यहाँ पे सही है। और देखिए दूसरा पॉइंट है कि संवैधानिक संशोधनों को पारित करती है, सही है। उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव जो है केवल इसी सदन में लाया जा सकता है, सही है। यह संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार जो है दे सकती है। आगे क्या है कि आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ जो है कहाँ पर स्थित है? उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी जोशी मठ, द्वारका, पुरी, श्रृंगेरी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तृतीय सगम हुआ है, संगम हुआ था दोस्तों कहाँ पे? तो ये हमारा मदुरई में हुआ है, याद रखेंगे मदुरई ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किसके पक्षधर नेहरू थे किंतु गांधी नहीं थे? वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए भारी औद्योगिकरण जो है ये आपका उत्तर हो जाएगा, इसमें गांधी जो है इसमें एक तरीके से पक्षधर नहीं थे, आंसर हमारा डी हो जाएगा। भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा जो है कहाँ स्थापित किया था? देखिए मदरसा की बात करते हैं, कलकत्ता में स्थापित किया गया था, ऑप्शन नंबर डी। भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन जो है सबसे पहले होता है? वेरी इंपॉर्टेंट, आंसर हमारा हो जाएगा केरल में, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित नदियों में से किनके स्रोत जो है बिंदु लगभग एक ही है? उत्तर हो जाएगा छियालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ब्रह्मपुत्र और सिंधु, ब्रह्मपुत्र हो जाएगा और सिंधु हो जाएगा। आगे है किस जगह का स्थानीय समय छह प्रायः जबकि ग्रीनविच मीन टाइम जो है हमारा जीएमटी तीन प्रायः है, उस जगह के देशांतर रेखा जो है क्या होगी? उत्तर हमारा हो जाएगा 45 डिग्री पूरब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। भारत के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में कौन जो है जाना जाता है? बताइए इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भारत का महान्यायवादी, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्ताव जो है भारत में मंत्रिपरिषद जो है रख सकती है? भारत में मंत्रिपरिषद जो है रख सकता है, उत्तर हो जाएगा विश्वास प्रस्ताव, याद रखेंगे विश्वास प्रस्ताव, ऑप्शन नंबर डी। संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना जो है आवश्यक है? बताइए। तो यह हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी एक दिन। दोस्तों हमारा यहीं पर 50 क्वेश्चन समाप्त होता है। आपने कितना प्रश्न सही किया है कमेंट करके बताएंगे ताकि और भी लोग इससे मोटिवेट हो जाएं। अगर आपका 30 प्लस क्वेश्चन सही हुआ है तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी अच्छा चल रहा है, क्योंकि क्वेश्चन का लेवल भी अब बहुत आपका अच्छा था, उससे अधिक भी लोग बहुत अच्छा तरीके से सही किए होंगे। और अगर आपका कोई सुझाव है तो आप कमेंट के माध्यम से अपना सुझाव दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।